जैसे जैसे उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव की तारीखें नजदीक आते जा रही हैं, वैसे वैसे सभी पार्टियों में सरगर्मियां तेज हो गई हैं, जिसको लेकर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ में हैं पूर्व महासचिव समाजवादी पार्टी से अनूप सिंह जादौन जी, हम उनसे बात करेंगे। सर, किस तरीके से तैयारियां चल रही हैं, क्या इस बार आप भी चुनावी मैदान में हैं?
समाजवादी पार्टी हमेशा पूरी तैयारी में रहती है। ये बीजेपी के लोग अगर आज चुनाव कराना चाहें या तीन चार महीने बाद कराना चाहें, समाजवादी पार्टी आज भी तैयार है चुनाव के लिए और भविष्य में भी तैयार रहेगी। और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय श्री अखिलेश यादव जी जो निर्णय लेंगे, जिसको भी टिकट देंगे, मुझे दें या अन्य किसी भी पार्टी के बड़े समर्थक को दें या पार्टी के बड़े नेता को दें, जिसको भी टिकट देंगे, हम लोग सब लोग साथ में सहयोग में रहेंगे और पार्टी के लिए काम करना है। एक मेन जो हम लोगों का मोटो है पार्टी का, वो ये है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव पहले मुख्यमंत्री बने और हम लोगों का तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ होना ही है, पार्टी की सरकार होगी तो जनता के हम लोग जब काम कर पाएंगे तो हम अपने आप को खुद ही संतुष्ट मानेंगे। मैं लगभग 25 साल से समाजवादी पार्टी में कार्य कर रहा हूँ, एक कार्यकर्ता की हैसियत से कई पदों पर भी रहा हूँ। मेरी पत्नी ब्लॉक प्रमुख रही हैं, मेरे पिता स्वर्गीय श्री अजीत कुमार सिंह 10 साल इसी विधानसभा से विधायक रहे हैं। मैं स्वयं 5 साल पार्टी के महासचिव रहा हूँ, लगभग 7-8 साल मैं पार्टी के जिला सचिव रहा हूँ मेन बॉडी का। तो पार्टी में काम कर रहे हैं, पार्टी ने बहुत से मौके दिए हैं मुझे काम करने के लिए। और आज जो सरकार चल रही है बीजेपी की, मैं बुराई किसी की नहीं करता हूँ, लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा कि आम जनता पूरी तरीके से तृप्त है। महंगाई में कोई बीजेपी का सरकार का कोई कमांड ही नहीं रह गया कि वो किसी भी तरीके से महंगाई को रोक पाए। वो महंगाई रोक ही नहीं पा रहे हैं। डीजल पेट्रोल अपनी तरफ भागता चला जा रहा है, सब्जियां अपनी तरफ भाग रही हैं, खाने वाला तेल अपनी तरफ भाग रहा है, रिफाइंड अपनी तरफ भाग रहा है, दालें अपनी तरफ भाग रही हैं, तो आदमी खाएगा क्या? आटा महंगा है तो आदमी खाएगा क्या? एक ज़रूरतमंद आदमी को दाल रोटी सब्जी तो चाहिए, वो नहीं पनीर खा सकता है, लेकिन एक आम आदमी को दाल सब्जी तो रोटी तो चाहिए, वो भी मुहैया नहीं हो पा रही है। और मैं समझता हूँ, कानपुर देहात की मैं बात करता हूँ कि कानपुर देहात में पिछले 5 साल में कोई भी विकास कार्य नहीं हुआ है, किसी से कोई गिला शिकवा नहीं है। बीजेपी के जो भी माननीय विधायिका जी हैं, मैं उनको माननीय विधायिका जी कहता हूं कि जो भी काम, वो काम तो गिना रही हैं, लेकिन पटल पे कोई काम है नहीं। पटल पे जनता देख रही है, कोई काम नहीं है। रोडों की स्थिति ये है कि आप मोटरसाइकिल और गाड़ी से प्रेम से नहीं निकल सकते हो, धक्का मुक्की खा के ही निकल पाओगे, ऐसी रोडें हैं, कोई व्यवस्थाएं नहीं है। कोविड का इतना बड़ा कार्यकाल, 3 महीने कोविड का हाहाकार मचा रहा, 2 बार कोविड फर्स्ट सेकंड आ चुका है, लेकिन उसके बावजूद भी क्या कानपुर देहात में कोई ऐसा अस्पताल बनाया गया आगे कोविड की तैयारियों के लिए? नहीं, नहीं बना। कानपुर में कोई फैक्ट्री, नया उद्योग धंधा लगाया गया कि लोग लगे? नहीं लगाया गया। एक्सेप्ट एक शराब की फैक्ट्री लगा दी गई, जिससे लोगों का क्या होगा और हश्र क्या होगा वो कानपुर देहात ही जानेगा। कानपुर देहात को कोई ऐसी चीज़ नहीं मिली, कानपुर देहात को कोई ऐसा उद्योग नहीं मिला जहां हज़ार दो हज़ार लड़के हमारे नए जनता के लोग, आम जनता के लोग, हज़ार दो हज़ार लोग नौकरी पा पाते। कोई ऐसा अस्पताल नहीं मिला जहां पे सरकार इलाज करा पाती। एक जिला अस्पताल है जो पूर्व ज़माने से बना हुआ है, उसी में जैसे तैसे लोग इलाज अपना करा रहे हैं और जो लोग वहाँ से संतुष्ट नहीं हो पा रहे हैं वो सब प्राइवेट अस्पतालों में जा रहे हैं। तो सरकार को, ये सरकार की जिम्मेदारी है। कोविड जैसी महामारी चल रही है कि कानपुर देहात में एक बड़ा अस्पताल और बनना चाहिए था। आप इतना बड़ा कानपुर देहात है और उसमें अगर व्यवस्थाएं नहीं देंगे और रोज़ नए उद्घाटन होते हैं, रोज़ नए कार्यक्रम होते हैं, लेकिन उद्घाटन होने के बाद कोई रोड, आप देखिए, आप हम लोग यहाँ पे टोल प्लाजा के आसपास खड़े हुए हैं, आप टोल प्लाजा से नीचे उतर जाइए, आप, आप इस पे जो है मद्दीपुरवा वाली रोड पर उतर जाइए, आप 12 के अंदर चले जाइए, इतने बदतर हालात हैं कि आप पैदल चल ही नहीं सकते हैं। आप मोटरसाइकिल से जाएं तो गिर पड़ेंगे, टांकों तक पानी भरा हुआ है। आप नबीपुर से गजनेर मार्ग में चलिए, इतने बड़े बड़े गड्ढे हैं कि गाड़ियां अंदर चली जाएं। कहाँ है आप? किसान नगर से उतरिए, उस रोड पे चलिए, किसान नगर से नहरिया रोड पे, तो इतने बड़े बड़े गड्ढे हैं कि ट्रकें उनके अंदर चली जाएं। तो ये सब स्थिति क्या है? आप गड्ढा मुक्त कह रहे हो, लेकिन मुझे तो नहीं लगता है। आप कहोगे, जनता देख रही है, जनता समझ रही है, हम लोग भी सब समझ रहे हैं और सब देख रहे हैं स्थितियां क्या है। स्थितियां बद से बदतर है। पब्लिक अपना जवाब 2022 के चुनाव में देगी और मेरे हिसाब से मैं जनता के साथ रहता हूं, जनता के साथ चलता हूं। जनता के साथ चलने में मुझे तो यही दिखाई दे रहा है कि 2022 में श्री अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं और उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार आएगी, तभी ये सब स्थितियां, जो बीमारी की स्थिति है उस पर किसी तरीके से कंट्रोल, मुझे उम्मीद है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हमारे जिस तरीके का काम करते हैं, जिस तरीके की उनकी सोच है, जो, जो लोग एक हाईवे 20-20, 22-22 महीने में बना के चालू कर सकते हैं और अभी कौन सा हाईवे चालू हो गया है, आप 5 साल में, पौने पाँच साल गुजर रहा है सरकार का, आपने देखा होगा कि कितने हाईवे नए बन के चालू हो गए, कितनी मेट्रो जो अखिलेश जी उद्घाटन करके मेट्रो कानपुर की छोड़ गए थे वो मेट्रो आज तक चालू नहीं हो पाई है और लखनऊ की मेट्रो का उद्घाटन भी किया और चालू भी की। चालू करके ही 2012 और 17 की सरकार में अखिलेश जी ने दिया। तो अखिलेश जी का काम बहुत मजबूत है, वो बहुत मजबूती से काम देखते हैं और स्वयं चूंकि वो इतने मजबूती से काम करते हैं तो वो स्वयं काम को देखते हैं और अधिकारी डरता है, काम तेजी से कराता है। जो उनकी स्थितियां हैं अखिलेश जी की, उन स्थितियों के अनुरूप ही काम होता है। और मैं समझता हूं कि अखिलेश जी अगर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनेंगे तो उत्तर प्रदेश के दुख दर्द, ये जो महंगाई है, ये जो बढ़ोतरियां हो रही हैं, ये सब बंद होंगी और कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी जनता के बीच में आएगी और जनता को कुछ करके दिखाएगी।
सर, अकबरपुर रनिया विधानसभा सदर सीट है, सबसे महत्वपूर्ण सीट मानी जाती है। अगर साढ़े चार साल का विकास देखा था तो सिर्फ शराब फैक्ट्री मिली जनपदवासियों को।
बस, और क्या मिला बताइए आप? आ, आप बताइए, यहाँ पे और भी लोग इकट्ठा हैं, यहाँ पे ये लोग बताएं मैं कि क्या मिला है। हैं हम लोगों को रात में हमारा किसान, मैं खुद एक किसान परिवार से हूँ,
अच्छा, शराब फैक्ट्री से असर क्या पड़ा लोगों पर?
लोगों पे असर क्या पड़ेगा जब शराब फैक्ट्री मुहैया होगी? शराब फैक्ट्री में जो जाएगा, जो कर्मचारी काम करेगा, वो क्या सीखेगा वहाँ पे? वो क्या सीखेगा? उसको तो फ्री मिलेगी। अगर कोका कोला फैक्ट्री में कोई काम कर रहा है या पेप्सी फैक्ट्री में कोई काम कर रहा है तो उसको क्या एक आध पेप्सी पीने में कोई दिक्कत होगी वहाँ पे? नहीं होगी। तो जो शराब फैक्ट्री में जाएगा वो करेगा क्या? वो तो शराब फैक्ट्री में शराब ही पिएगा ना। जो कर्मचारी होंगे वो सब बर्बाद होंगे। शराब फैक्ट्री से किसी का घर नहीं चलना है, किसी के घर आबाद नहीं होने हैं। शराब फैक्ट्री से जो व्यापारी होगा वो बेच बेच के कमाएगा, वही आबाद होगा, बाकी सब बर्बाद होंगे।
तो ये हमारे साथ में समाजवादी पार्टी से अनूप जादौन जी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि साढ़े चार साल की योगी सरकार में अगर अकबरपुर रनिया विधानसभा वासियों की बात की जाए तो इनके हाथ सिर्फ शराब फैक्ट्री हाथ लगी है। विकास कार्यों की बात की जाए तो जीरो बता रहे हैं। अब देखने वाली बात यह होगी समाजवादी पार्टी की तरफ से राष्ट्रीय अध्यक्ष किसको प्रत्याशी घोषित करते हैं। कानपुर देहात से हिमांशु शर्मा, ETV Bharat, Uttar Pradesh.